Super tasty, super delicious, बहुत ही जल्दी ये खीर बन के तैयार हो जाती है। आप व्रत में खा सकते हैं, अपने बच्चों का हेल्थ अच्छा करने के लिए भी इस खीर का आप यूज कर सकते हैं। बहुत ही डिलीशियस बनती है और बहुत जल्दी बन जाती है। तो हेलो एवरीवन, मेरा नाम है kirti और cookfare.com में आपका मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आइए ये samak ki kheer फिर देख लेते हैं कैसे बनती है। तो ये देखिए, ये सामक का चावल है। ये चावल के टुकड़ों से भी ज़्यादा छोटी होती है और बहुत ही हेल्दी होती है। इसको आप ज़रूर, ये मिलेट्स के रूप में खाई जाती है, कई तरह से बनती है। इसको मैंने धो के ऐसे हाथों से रब करते हुए साफ कर लिया। यहाँ पे मैंने कढ़ाई लिया है, तीन चम्मच के करीब घी ऐड किया है। यहाँ पे मैंने काजू बादाम लिए हैं। ड्राई फ्रूट्स आप अपने मन पसंद के हिसाब से ले सकते हैं। मैंने थोड़ी सी एक चम्मच के करीब चिरौंजी ऐड इसी में कर दी है। इसको हल्का सुनहरा होने तक आपको रोस्ट करना है, कलर चेंज नहीं करना। मैंने इस सामक के चावल को 10 मिनट के लिए भिगो के रख दिया था। उसके बाद पानी इसका हटा के आपको इसको भी रोस्ट करना है घी में। तो इसको मैंने पाँच से सात मिनट तक रोस्ट किया है। ये देखिए ऐसे होना चाहिए। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा, मतलब एक लीटर से आधा कप और ज़्यादा मैंने यहाँ पे दूध लिया है। आप एक लीटर के करीब ले सकते हैं या थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं। इसको बढ़िया से स्टर कर देंगे एक बार और इसको पकने देते हैं हम। थोड़ी देर ये पकेगा ऐसे ही, तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने गुड़ की खीर बनाई है, इसलिए गुड़ को मैंने अच्छी तरह ग्रेट कर लिया। ये देखिए, इससे क्या होता है कि गुड़ बहुत जल्दी पक जाता है। और इस गुड़ को भी हमने जितना सामक का चावल लिया है ना, उतना ही हमें गुड़ भी लेना है। तो ये देखिए, एक कटोरी से थोड़ा सा कम है, लेकिन ये परफेक्ट मीठा है। और ऐसे इधर खीर को हमें क्या करना है, स्क्रैच करते हुए अच्छी तरह पकने देना है। मीडियम आंच में ही पकाए, बहुत जल्दी ये खीर बन जाती है। तो दस मिनट हुआ नहीं कि ये देख सकते हैं आप, ये पक चुकी है। बहुत ही जल्दी बनती है। जो नॉर्मल चावल की खीर बनती है, साबूदाना की खीर बनती है, उससे भी जल्दी ये samak ki kheer बन जाती है और बहुत हेल्दी भी है और tasty भी है। इधर मैंने पानी लिया, इसको उबलने के लिए रख देते हैं। आधा गिलास के करीब पानी है। और ये देखिए, मैंने दो चम्मच के करीब डेसिकेटेड नारियल, जो नारियल का बुरादा होता है वो लिया। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, एकदम इन्हेंस हो जाता है। और पानी में उबाल आ गया है तो हमने जो गुड़ लिया था उसको भी इसी पानी में ऐड कर देंगे और थोड़ा सा चला देंगे। इसमें तीन से चार उबाल आ जाए तो हमें क्या करना है, इस जो हमने गुड़ का पानी लिया है इसको खीर में ऐड करना है। लेकिन यहाँ पे आपको गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है, नहीं तो दूध फट सकता है क्योंकि ये गुड़ है।
तो बस इसको आप स्टर कर दें ऐसे ही। और यहाँ पे मैंने एक चम्मच के करीब इलायची का पाउडर लिया है। कुछ ड्राई फ्रूट्स जो हमने ड्राई रोस्ट किए थे वो इसमें ऐड कर देंगे और बाकी मैंने थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए बचा दिया है। और ये देख सकते हैं एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है इसकी, इससे ज़्यादा आपको नहीं पकाना है क्योंकि ये बाद में ये थोड़ी गाढ़ी होगी। और देख सकते हैं कितनी अच्छी खीर बन के तैयार हुई। तो आप व्रत में खाइए, बच्चों को खिलाइए, बहुत ही हेल्दी और tasty है। एक बार मैं यहाँ पे आपको टेस्ट करके बताती हूँ, बहुत ही अच्छा टेस्ट है।